भाइयों, आज सुबह को मैंने एक वीडियो डाला था जिसमें हमने डिस्कशन करा था Bantamweight division के बारे में और Bantamweight division आगे कैसे प्रोग्रेस आउट कर सकता है। पर UFC 288 का मेन इवेंट भी होने वाला है Henry cejudo और Aljamain Sterling के बीच में। तो इसी के ऊपर मैंने एक वीडियो डाला था, उसमें से आप में से ही किसी एक भाई ने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कमेंट करा जिसके ऊपर मेरा ध्यान गया। इस कॉमेंट में ये लिखा हुआ था कि ये Aljamain Sterling की लास्ट फाइट होने वाली है, मतलब कि UFC 288 में जो मेन इवेंट उनका होने वाला है Henry cejudo के साथ जो उनकी फाइट होने वाली है, वो उनकी लास्ट फाइट होने वाली है Bantamweight division में, और इसके बाद वो मोस्ट प्रोबेबली मूव अप करने वाले हैं फेदरवेट डिवीजन में। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है, तो मैंने सोचा इस बारे में आप सबसे एक वीडियो करके डिस्कशन कर लिया जाए, क्योंकि देखिए यहाँ पर बहुत सारी मिसकंसेप्शन है लोगों की। जब Aljamain Sterling काफ़ी बार ये इंटरव्यूज़ में बोलते हैं कि वो मूव अप कर लेंगे, वो वेट डिवीजन को ऊपर कर देंगे, वो बैंटम वेट में अब ज़्यादा दिन फाइट नहीं करेंगे, तो इसके ऊपर काफ़ी सारे मिसकंसेप्शन हैं और बहुत सारे लोगों को गलत फहमी है इसके बारे में। तो इसी के बारे में हम आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले भाइयों आप सबसे रिक्वेस्ट है कि 1850 सब्सक्राइबर्स के लिए सिर्फ 20 और सब्सक्राइबर्स चाहिए, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ये सब गोल कंप्लीट करवा दीजिएगा। तो देखिए सवाल यहाँ पर यह है कि क्या Aljamain Sterling की ये लास्ट फाइट होने वाली है UFC 288 में Bantamweight division में। जहाँ तक देखिए बहुत सारे लोग और एल्जमेन ने खुद भी अपनी इंटरव्यूज़ वगैरह में ये टीज़ कर रखा है कि हाँ ये लास्ट होने वाली है, बट मेरा यहाँ पर अगर आप पर्सनल ओपिनियन माने तो मेरे को ऐसा नहीं लगता कि ये फाइट उनकी लास्ट होने वाली है Bantamweight division में। और ऐसा मुझे लगता है इसके पीछे मेरी दो बहुत बड़ी रीजनिंग है और ये मैं आपको अभी वीडियो में एक्सप्लेन करता हूँ। रीजंस बता देने से पहले ये जो टाइटल छोड़ने की बातें हैं यहाँ से ओरिजिनेट कहाँ से हो रही है। बहुत सारे लोग Aljamain Sterling तो कहने कि वो टाइटल इसलिए छोड़ेंगे क्योंकि उनको वेट कट करने में प्रॉब्लम हो रहा है, वेट ड्रेन हो जाता है उनका जब वो 135 का कट करते हैं तो उनको अब वेट कट करके ऊपर जाना है। बहुत सारे लोग ये बोलेंगे कि यहाँ पर मेराब डवालिश्विली उनका फ्रेंड है और वो फ्रेंड के साथ फाइट नहीं करना चाहते और उसको बहुत देर तक होल्ड अप भी नहीं कर सकते, जो कि अल्टीमेटली होने वाला है। अगर Aljamain Sterling यहाँ पर ज़्यादा देर तक इस डिवीजन में रहेंगे तो उनके लिए मेराब डवालिश्विली को तो कभी ना कभी टाइटल शॉट चाहिए ही होगा और कभी ना कभी इन दोनों के बीच में फिर लड़ाई होने के भी चांसेस होते हैं। तो डेफिनेटली ये सारे रीजंस यहाँ पर है जिसके कारण ये सारी बातें उठ रही हैं डिवीजन छोड़ने की और ऊपर मूव ऑन करने की। बट मेरे को यहाँ पर ऐसा लगता है कि Aljamain Sterling सिर्फ हवा में बातें कर रहे हैं, यहाँ पर ऐसा कुछ भी उसका प्लान नहीं है डिवीजन छोड़ने का या ये फास्ट ये फाइट उसकी लास्ट फाइट हो सकती है Bantamweight division में। उसका पहला रीज़न ये है कि देखिए Aljamain Sterling बहुत टाइम से ufc में है, 2014 के साल में इसका डेब्यू हुआ था, ऑलमोस्ट आप लगा लो 8 सालों से ये ufc में है। अब जाके पास इस, इसके पास Championship आई है और ये सिर्फ इसलिए नहीं छोड़ देगा ये वाली बेल्ट कि उसका कोई फ्रेंड नीचे बैठा हुआ है रैंकिंग में और वो उसके साथ फाइट नहीं करना चाहता तो इसलिए वो बेल्ट छोड़ देगा। तो मेरे को ऐसा लगता नहीं कि ये एज अ चैंपियंस पर्सपेक्टिव से ये इतना फीजिबल होगा, Aljamain Sterling इतना अफोर्ड कर पाएगा कि वो अपनी Championship छोड़ के फेदरवेट डिवीजन में मूव ऑन कर जाए, जो कि उसके लिए फेदरवेट डिवीजन ऑलरेडी इतना ज़्यादा टफ हो रखा है, वहाँ पर मैक्स होलोवे और बहुत सारे खतरनाक कंटेंडर्स हैं, तो वो बेल्ट को Vacate करके एक टाइटल शॉट लेगा फेदरवेट डिवीजन में, इसके अगेंस्ट वो डबल चैंपियन का भी स्टेटस के लिए जा सकता है। यहाँ पर ये चीज़ें बिल्कुल सेंस नहीं बना रही। वो बेल्ट रखते हुए भी फेदरवेट डिवीजन में मूव ऑन कर सकता है, लेकिन यहाँ पर वो कह रहा है कि वो बेल्ट छोड़ के और फिर फेदरवेट डिवीजन में मूव ऑन कर लेगा। तो इतना बड़ा दयावान शायद ही कोई अभी ufc में होगा Aljamain Sterling इतना, अगर वो ऐसा करता है तो। तो देखिए, पहला रीज़न तो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया कि ये सारी चीज़ें पॉसिबल नहीं है। अगर बहुत ज़्यादा गिव अप करना पड़ेगा Aljamain Sterling को, एक तरीके से अपना कैरियर छोड़ना पड़ेगा, जो कि एक बहुत ही इलस्ट्रियस कैरियर बना सकता है वो बैंटम वेट में, तो वो उसको उसको टाटा बाय बाय करना पड़ेगा अगर उसने वो बेल्ट को Vacate करा, अपनी बेल्ट को Championship छोड़ी तो। और दूसरा मेन रीज़न जो यहाँ पर है कि देखिए, जिस डिवीजन में वो मूव ऑन करने की बात कर रहा है वो डिवीजन कोई ईजी डिवीजन नहीं है। फेदरवेट डिवीजन में एक से एक किलर्स भरे हुए हैं। Bantamweight division जैसा वो नहीं कर सकता कि किसी को भी बस रेसल करके और वहाँ पर टेक डाउन करके उसके साथ, वहाँ पर उसको बहुत ज़्यादा फ्लूइड होना होगा, क्योंकि एक वेट क्लास ऊपर जाना बहुत ही डिफिकल्ट होता है। हम सबको तो लगता है कि सिर्फ 10 पाउंड का तो डिफरेंस आता है, बट वहाँ पर डिफरेंस बहुत ज़्यादा आ जाता है स्किल लेवल में, हाइट, वेट सब में एडवांटेजेस आ जाते हैं। वहाँ पर फाइटर को डिसएडवांटेज फेस करना पड़ता है नीचे वाला। और देखिए, मैचअप्स भी यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएंगे। और साथ ही साथ एक और चीज़ आप सबको बताता हूँ कि अगर Aljamain Sterling यहाँ से मूव ऑन करेगा फेदरवेट डिवीजन में, तो वो किसी कंटेंडर से फाइट नहीं करने जाएगा। वो फाइट करेगा तो सीधा फेदरवेट के चैंपियन से अलेक्जेंडर वोल्कानोव्स्की से फाइट करना चाहेगा, वो किसी कंटेंडर से ऑब्वियसली फाइट नहीं करेगा। तो डेफिनेटली अगर कोई भी फाइटर यहाँ से अपना डिवीजन मूव ऑन करता है, कोई भी चैंपियन अगले डिवीजन में जाता है, तो टाइटल शॉट ही लेगा ना, वो सीधा चैंपियन से ही फाइट करेगा, वो कंटेंडर से क्यों फाइट करने जाएगा। प्रॉब्लम यहाँ पर ये निकल के आती है कि देखिए, फेदरवेट डिवीजन का जो चैंपियन है वोल्कानोव्स्की, उसकी उसकी आई सेट है लाइट वेट Championship पे। अगर उसने यायर रॉड्रिगेज को हरा दिया UFC 290 में, तो वो फिर अवेलेबल नहीं होगा Aljamain Sterling के साथ फाइट करने के लिए, वो फिर लाइट वेट डिवीजन के लिए अपना अब अपना डबल चैंपियन स्टेटस लेने के लिए चला जाएगा। तो डेफिनेटली देख सकते हो यहाँ पर फेदरवेट में उसको टाइटल शॉट मिलना है Aljamain Sterling को बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। और स्पेसिफिकली अगर वो UFC 288 के बाद टाइटल अपना Vacate कर देता है तो उसके बाद फिर कुछ बचेगा नहीं करने को। फेदरवेट डिवीजन में फिर उसको कंटेंडर से फाइट करना पड़ेगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा रिस्की है। कंटेंडर से फाइट करा और अगर विक्ट्री नहीं मिले, अगर आप वहाँ पर हार गए तो आपके पीछे से बेल्ट भी गई और आगे की अपॉर्चुनिटीज़ भी टाइटल शॉट की गई। तो देखिए, यही दो रीजंस थे जिसके कारण मेरे को नहीं लगता कि Aljamain Sterling इतना रिस्क लेने वाला है अपने फ्रेंड के लिए कि मैं मेराब डवालिश्विली को भी चैंपियन बनने देता हूँ, मैं अपना यहाँ से बेल्ट Vacate कर लेता हूँ, जबकि वो ईजिली बैंटम वेट में रह के आराम से क्रूज ऑन कर सकता है, एक साल डेढ़ साल और चैंपियन बना रह सकता है, एक दो फाइट्स और कर सकता है। तो मुझे नहीं लगता कि वो इतनी जल्दी Bantamweight division छोड़ने वाला है और वो Bantamweight division छोड़ेगा अपने दोस्त के लिए या वेट कट के इशूज़ के लिए। वेट कट का तो खैर कोई इशू नहीं है, यहाँ पर सब लोग यही बोल रहे हैं कि वो दोस्त के लिए छोड़ने वाला है मेराब डवालिश्विली के लिए, जो कि मेरे को यहाँ पे पॉसिबल लग नहीं रहा है। और मैंने आपको लॉजिकली भी समझा दिया कि ये कैसे पॉसिबल नहीं है। अगर ये सारी चीज़ें कोई कर भी रहा है, फाइटर्स इतना ज़्यादा छोड़ रहा है सिर्फ दोस्त के लिए, तो वो बेवकूफ़ी माना जा सकता है। इसमें बेवकूफ़ी वाली बात होगी कि आप Championship छोड़ के फेदरवेट डिवीजन में किसी कंटेंडर से फाइट करने जा रहे हो। मेरा ओपिनियन यहाँ पर यही है कि ये लास्ट फाइट नहीं होने वाली एल्जमेन की Bantamweight division में। इसके बाद वो एक दो फाइट और ज़रूर से करेगा Bantamweight division में, बाकी होने का तो कुछ भी हो सकता है। Aljamain Sterling शायद अच्छा दोस्त हो, डेफिनेटली हम उसे अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं, शायद दोस्ती के लिए वो सब कुछ कुर्बान कर भी दे अपने मेराब डॉलिशविली के लिए, तो कुछ भी हो सकता है इसमें। आप सब अपना ओपिनियन मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आप सबको क्या लगता है कि क्या Aljamain Sterling की ये लास्ट फाइट होने वाली है Bantamweight division में या वो और फाइट्स करेगा? तो जो भी आपका ओपिनियन होगा प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। 1850 सब्सक्राइबर्स के लिए सिर्फ 20 सब्सक्राइबर्स और चाहिए, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, इससे मेरे को काफ़ी ज़्यादा हेल्प होती है। टिल then मिलता हूँ आप सबको नेक्स्ट वीडियो में अगले अपडेट के साथ। Bye bye.